हेलो एवरिवन और वेलकम टू इंस्टेंट बाइलोजी बाय डॉक्टर निलाव आज इस टॉपिक पे हम बात करने वाले हैं वो है मास ट्रांसफर तो देखिए यह बायो प्रोसेस इंजिनिरिंग का एक बहुत ही इंपोर्टन टॉपिक है गेट में हर साल इससे questions आते हैं यह काफी yielding topic है तो इसको पढ़ना जरूरी है तो मेरे suggestion के इसाब से आपको इस topic को जरूर पढ़िएगा और यह वीडियो अन तक देखिएगा इससे आपके concept जो है mass transfer को लेकर के वो जो है वो clear हो जाएगा तो बायो प्रोसेस इंजिनिरिंग म हम काफी आगे तक आगे हैं काफी सारा portion already cover कर चुके हैं उमीद करता हूँ आपको मेरे वीडियो से कुछ फायदा हो रहा होगा और इसी करम को बढ़ाते हुए आज देखते हैं mass transfer तो सबसे पहले mass transfer होता क्या है अगर किसी भी बहुत ही आसान भाशा में आसान शब्दों मे समझने की कुशिश की जाए तो mass transfer is the transfer of mass from one point to another एक जगे से एक point से दूसरे point पे mass के transfer को ही mass transfer कहा जाता है ठीक है पर यह तो बहुत ही basic सी definition हो गई कि mass को एक जगे से दूसरे जगे पे पहुंचाना है तो इसी को mass transfer कहा जाएगा अगर फोड़ा सावर scientific terms में बात की जाए तो mass mass transfer करवाने के लिए दो तरीके हैं हमारे पास कौन-कौन से दो तरीके सबसे पहला तो होता है diffusion और दूसरा होता है connection ठीक पहला हो गया diffusion तो आज जो हमारा discussion है वो diffusion के उपर focused रहेगा convection की बात फिर कभी की जाएगी तो diffusion में क्या होता है समझने का प्रयास करिएगा कि अभी diffusion तो खेर आगे देखेंगे पहले तो एक चीज और समझने कि जो यह mass transfer का process है यह खुद से नहीं होता इसके पीछे एक gradient है या इसके पीछे driving force है ठीक है जब आप गाड़ी चलाते हैं तो आपका driving force क्या है वो आपका engine है engine उसको drive करता है तो इसी तरीके से यह आपका diffusion या जो आपका mass का transfer हो रहा है उसको भी करवाने के लिए कोई ना कोई driving force होना चाहिए जो इसको fuel प्रोवाइड करें कि यह प्रक्रिया जो है यह जो process है वो हो पाए तो कौन-कौन सी चीज़े हैं कौन-कौन से driving forces हैं concentration का gradient एक. पॉइंट से दूसरे ॉइंट के बीच में अगर concentration के बीच concentration का difference ह तो भी यह mass transfer होगा दूसरा point temperature का difference अगर temperature का difference है दो points में तब भी यह होगा pressure gradient है pressure का difference है तब भी यह mass atmosphere का process होगा तो driving force के बारे में समझ में आ गया होगा कि यह क्या है इसका एक छोटा सा example हम लोग अपने bio process engineering के terms में लें कि fermenter के अंदर आपने fermenter के बारे में हमने काफी detail में बात की है अगर आपने नहीं देखाई वो वीडियो तो जरूर देखें फर्मेंटर के अंदर जब भी अगर aerobic culture आप कर रहे हो तो आपको पता है कि oxygen का supply जरूरी हो जाता है oxygen का supply होता कहां से स्पार्जर के जरीए होता है तो यह मैंने एक rough सा diagram बनाया है फर्मेंटर का यहाँ पे यह आपका स्पार्जर है यह आपका हो गया स्पार्जर और स्पार्जर का काम क्या होता है बताया भी था मैंने की oxygen का supply करना oxygen को provide करना किसके अंदर तो परिजाहिर सी बात है जब आपने कोका कोला या पेपसी पी होगी और उसके अंदर स्ट्रॉ के जरीए आप पी रहे हैं तो स्ट्रॉ से ही अगर आपने फूक मारी अंदर तो क्या होगा कि कोका कोला के अंदर bubbles बनने लगी तो यह bubbles जो है इसी तरीके का यह जो पंड़ा है यह bubbles है तो यह क्या हो रहा है इसी तरीके का कुछ पंड़ा आपके फर्मेंटर के अंदर भी होता है स्पार्जर से oxygen रिलीज की जाती है और यह oxygen जो है इस फर्मेंटर के अंदर bubbles के फर्म में होती ठीक है बबल बन जाते हैं अब समझने की कोशिश करिए कि we must transfer की बात कर रहे हैं यहां पर तो यह जो बबल सर्क आंदर सब्राइब नहीं होगा और इस मीडियां के पास क्या होगा oxygen नहीं होगी यह medium जो है oxygen deprived होगा इस bubble के अंदर oxygen होगी तो देखिए बन गया ना concentration gradient एक point ऐसा है या एक centralized जगे ऐसी है जहां पर oxygen का concentration बहुत ज्यादा है और बाकी medium की बात कर ली जाए जो इस fermenter के अंदर है वहाँ oxygen है नहीं तो क्या होगा driving force हमें मिल गया concentration gradient मिल गया हमें जो बबल के अंदर oxygen ज्यादा बाहर medium के oxygen कम तो यह concentration gradient हो गया अब इसी की वज़े से इसी की वज़े से क्या होगा जो oxygen अंदर थी बबल के वह अब बाहर निकलके या medium में circulate होने लएगी अगर आपने बाहर से इंपिलर बगरा लगा रखा है तो वह दूसरी चीज है तो यह concept clear हो गया होगा कि supply of oxygen in fermenter fermenter के अंदर oxygen की supply को हम एक mass transfer का example ले सकते हैं तो यह clear हो गया हो चलिए अब आईए देखते हैं diffusion कैसा process है इसके बारे में हमने भी कहा भी कि mass transfer दो तरीके से हो सकता है एक हो गया diffusion दूसरा हो गया convection तो आज diffusion देखते हैं diffusion जो है इसके बारे में सबसे पहला जो सबसे convincing सा law आया जिसको बोला जाता है fix law ठीक है तो fix law उनके scientist के नाम पे ही है fix नाम ठाउन का तो fix law of diffusion बोला जाता है इस law का को समझना अगर चाहें तो इसमें simple सी बात कही गई है कि जो diffusion flux है यह जो flux है इसके बारे में हो भी देखेंगे diffusion जो flux है जो diffusion हो रहा है वो किस पे depend करेगा concentration gradient पे depend करेगा और concentration gradient से मतलब क्या है कि जो आपका यह diffusion होगा वो higher concentration से lower concentration की तरफ ही diffusion होगा तो यह कुछ बात कढ़ी fix आपने कि हाई concentration area से low concentration area की तरफ diffusion होता है तो चलिए यह तो fix law of diffusion होगया है हमने diffusion flux के बारे में बात करी हम इसका use करके अभी आगे कुछ चीज़ें बताएंगे लेकिन फिलहाल हमें एक चीज़ देखनी है यह कि जब mass transfer हो रहा है जबी भी mass transfer का process हो रहा है तो वो किन चीज़ों पे dependent करेगा ठीक है तो जब देख लेते हैं कौन कौन सी चीज़ों पर dependent करेगा mass transfer तो rate of mass transfer की बात मैंने की rate of mass transfer किसके ओपर dependent कर रहा है सबसे पहला हो गया area of contact यानि की जो भी जिस भी चीज़ को आप transfer करवाना चाहते हैं वो किसी चीज़ में होगी या उसका area क्या है कि वो बाकी चीज़ों से या बाकी medium से contact में कितना उसका area है चलिए इसको एक बहतर धन से समझते हैं एक example के तौर के जैसे कि यह हमारे bubbles है ठ को पता है अब इस oxygen यह bubble का कुछ surface area होगा यह bubble है अगर तो इस bubble का कुछ surface area है यही surface area यह बाकी medium के contact में है तो यही surface area responsible है कितना area touch कर रहा है बाकी boundary से या जहां पे वो concentration या वो substance नहीं है तभी तो चीज़ों transfer हो पाएगा तो सबसे पहला factor क्या हो गया जो area of contact है यह clear हो गया होगा दूसरा diffusivity देखे diffusivity बहुत सारी parameters पर depend करता है diffusivity या binary diffusion coefficient इसको बोला जाता है यह temperature पर भी depend करता है pressure पर भी depend करता है material की property पर भी depend करता है जो आपको transfer करनी है तो यह number of things पर depend करता है लेकिन एक particular set of conditions पर यानि की standard condition में यह constant रहता है diffusivity की बात हो गई अब बात करते हैं concentration gradient की क्या हो गया concentration gradient का मतलब simple side नहीं हो गया कि एक point से दूसरे point के बीच में concentration का कितना difference है जैसे suppose करिए यह एक point है यह point है A और यह दूसरा point है जैसे इस point को माल लिजे C1 और इस point को माल लिजे C2 तो अगर आपका concentration of C1 ज्यादा है C1 का concentration ज्यादा है C2 से तो क्या होगा diffusion शुरू हो जाएगा जिस चीज से concentration की बात कर रहा हूं वो चीज diffuse होने लगेगी कहां पर C2 की तरफ तो यह बात होगे तो यह concentration gradient की यहां भी समझाया था फिर बता दिया आपको तो यह concentration gradient की बात होगे तो यह तिन चार फैक्टर्स हैं जिनके ओपर यह आपका rate of mass transfer depend करता है Actually होता क्या है कि आपको बता ही होगा कि rate of mass transfer actually area of contact और concentration gradient पे भी depend करता है लेकिन जब अब proportionality का constant हटाते हैं proportionality का sign हटाते हैं तो उसमें कोई ना कोई और चीज़ आपको कोई ना कोई constant जोड़ना पड़ता है distance लिया जाता है ठीक है तो dca by dx क्या है आपका concentration gradient ca मतलब क्या होगा जो c1 और c2 के बीच में concentration का difference है जैसे कि अगर c1 minus c2 की बात करने तो यहीं आपका ca है यहीं आपका ca है तो यह हम पर unit distance ले रहे हैं तो dca by dx लिखा गया और यह area तो था ही अब जब proportionality का constant हटाया गया होगा तो यह dab या diffusivity का जो parameter है वो add कर दिया है अब diffusivity का जब parameter यह add किया गया है तो आप इसके तरफ देख रहे होंगे कि sign जो है वो negative लगा हुआ है यहाँ पर नेगेटिव साइन के पीछे कहानी से इतनी सी है कि कि जो diffusion हो रहा है वो कम concentration की तरफ diffusion होता है यह की high concentration से low concentration की तरफ diffusion होता है इसलिए जो यह sign use किया गया है वो signal sign क्या है वो negative sign है तो यह clear हो गया होगा कि आपका जो रेट है या एन एकल सो माइनस डीए बी इंटु ए इंटु डी इस यहां पर देख लेंगी यहां पर जो एरिया की बात की गई है इसके इसके बारे में एक चीज़ बताना चाहूंगा कि सर्फेस एरिया जब आप ऑक्सीजन का करते हैं स्पार्जर के जरी ऑक्सीजन ट्रांसफर होता है किसके अंदर यह फर्मेंटर के अंदर ऑक्सीजन जब जाता है तो बड़े-बड़े बबल्स को ना प्रोड्यूस किया जाए क्यों जितना ज्यादा बड़ा बबल होगा सर्फेस एरिया हम छोटे-छोटे इसी इसी बबल के बराबर अगर छोटे-छोटे बबल्स को बना दें तो क्या होगा मेरे पास सर्फेस एरिया क्या होगा वह बढ़ जाएगा जब सर्फेस एरिया बढ़ जाएगा तो जो रेट ऑफ ट्रांसफर है रेट ऑफ मास ट्रांसफर है यह रेट ऑफ स्टियट टैंक रियक्टर के बारे में बताया था उसने बताया भी ताकि जो नीचे वाले जो ब्लेड से वो क्या कर रहे थे स्पार्जर से प्रोड्यूस होने वाली ऑक्सीजन के बबल्स को काट दे रहे था चोटे चोटे पार्ट में दूर। इसी यही रिजन था की जो एरिया, एरिया से अगर आप डिवाइड कर दीजे, rate of transfer of mass, क्योंकि हम mass flux की बात कर रहे हैं यहाँ पे, तो rate of transfer of mass per unit area कर दीजे, तो rate of transfer of mass तो अपन ने पहले ही निकाल लिया था ना, यहाँ पे, rate of transfer of mass तो हमारा पहले ही आ गया था, यह DAB का क्या मतलब हो गया, क्योंकि यहाँ पे दो चीजों के बारे में बात हो रही है, एक तो A को हम क्या consider कर सकते हैं, A का मतलब हो गया oxygen, यानि कि जिसको हम transfer करवाने वाले हैं, और B क्या मतलब हो गया, जो दूसरा component है, जिसके जर्य है, जिसके थू, जिसके अंदर पास हो रहा है, उसको हम लोग B बोल रहा है, तो यहाँ पे क्या कहेंगे, यहाँ पे B क्या कीज है, वो medium है, A आपका oxygen हो गया, B medium हो गया, तो इनके बीच में transfer हो रहा है, तो NA is equals to minus DAB into A into DCA by DX, यह हमारा आपका, यहाँ अपकी equation सोन में आगी, मास फ्लक्स के बारे है, मैंने बताया, कि आप rate of transfer of mass को अगर area से divide कर दीजे, तो आपकी mass flux की value आजाए, यह तो फिर वहीं चीज़ मैंने किया, तो यह जो rate of mass flux है, rate of transfer of mass flux, इसको JA से दिखाते हैं, तो JA equals to NA by A, और NA की value यहाँ पे हम अल्रेडी निकाल चुके थे, जिसमें A से अगर आप divide कर देंगे, तो क्या आजाएगा, सिर्फ इतना बचेगा, minus DAB into DCA by DX, minus DAB into DCA by DX मैंने लिख दिया, तो यह क्या हो गया आपका, यह आपका mass flux हो गया, और यहाँ पे मैंने एक चीज़ और लिखिया, यह जो DAB है, इसके बारे में भी बताया भी था, यह diffusivity coefficient है, या binary diffusion coefficient भी इसको कह रहे हैं, यह किसके चीज़ों पे depend करेगा, बताया भी था, temperature पे, pressure पे, property of material पे, बहुत सारी चीज़ों पे depend करता है, बट एक standard set of conditions में यह constant रहेगा, तो यहाँ पे बात हो गई, अब एक चीज़ और यहाँ पे इसके अलावा बतानी थी, यहाँ पे कि, देखिए, इसके सबके units आपको पता होने चाहिए, units पता होने इसलिए चाहिए, क्योंकि bio process में, जभी भी कोई numerical आता है, तो कई बार आप उसके units से सही अंदाज़ा लगा सकते हैं, दूसरी बात, units से कई बार उस question को solve करने में बहुत ज़्यादा मदद मिलती है, तो अगर हम unit, देखना चाहिए, हर चीज़ का unit, तो na का, या rate of mass transfer का, भी mass का transfer हो रहा है, तो transfer तो हमेशा related to time होता है, तो, और mass अगर हो रहा है, तो mass का सबसे जो ज़्यादा use होता है, वो moles है, तो moles per second आपका na का unit हो गया, na मतलब क्या हो गया, rate of mass transfer यहाँ पे हम लोगों ने निकाला गई था, rate of mass transfer is equals to moles per second, यह इसका unit हो गया, और यह CA की बात करें, CA हम लोगों ने यहाँ पे बोला भी था कि यह क्या था, CA क्या था, concentration gradient था, अब concentration का unit आप जानते ही है, क्योंकि यहाँ पे हम fermenter की बात कर रहे हैं, तो volumetric basis पे हम concentration को लेंगे, concentration यह भी again moles per meter cube, प्योंकि volume हम यहाँ पे consider करते हैं, पूरे fermenter के अंदर हम consider करते हैं, तो moles और per unit volume या volume को हम लोग मीटर cube भी लिखते हैं, तो moles per meter cube हो गया, अब आए एक्स, क्योंकि यहाँ पे एक्स भी यूज़ किया गया था, तो एक्स क्या है, डिस्टेंस का unit है, यह DC1 और DC2 के बीच में, कितना distance है, उसको यही आपका यह X है, C1 और C2 यहाँ पे, जो दो points हैं, sorry, दो points हैं यहाँ पे C1 और C2, इनके बीच में कितना distance है, यह X, इसी distance की बात हम यहाँ पे कर रहे हैं, तो X distance क्या होगा, इसका unit होगा, meter, M यह रिख रहे हैं, तो अब इसी equation से, DCA, तो NA का तो हम लोग value पहले ही निकाल चुके थे, NA की जो unit था, हम लोगों ने देखा था, क्या था, moles per second, तो moles into second minus one, area का meter square होता है, DX का, again distance था, तो meter, और DCA का moles per meter cube, तो इसको अगर आप solve कर दें, तो moles और moles कर जाएगा, और meter cube, यहाँ meter square है, meter minus one हो जाएगा, और यह उपर चला जाएगा, तो meter square, into second minus one, तो यह आपका unit हो गया, किसका diffusivity का, आपका unit हो गया, तो इस तरीके से, कुछ units को भी हम ने देख लिया, इस lecture में, units को ज़रूर याद रखेगा, direct question भी पूछा जा सकता है, और आप यह भी देख सकते हैं, कि question को solve करने का, एक basic idea आपको लग जाएगा, units के through, तो मैं उमीद करता हूँ, कि यह mass transfer का यह lecture, आपके लिए useful रहा होगा, अगर आपको यह video पसंद आया हो, तो प्लीज इसे like करिए, और मेरे चैनल को subscribe करिए, हमारे साथ telegram ग्रूप पे जुड़िये, और अभी recently हमने अपनी website के उपर, biochemistry का mock test भी upload किया है, आप उसको भी दे सकते हैं, उसको भी check कर सकते हैं, कि आपकी तैयारी gate और net के लिए कैसी चल रही है, thank you so much, have a great day,